दोस्तों, आप लोग Priyanka Chopra और Salman Khan के बीच जो तनाव है उसके बारे में तो आप लोग अच्छे से जानते होंगे। वहीं दोस्तों, Priyanka Chopra का बैक टू बैक सलमान भाईजान को लेकर कई सारे कमेंट्स और कई सारी बातें सामने आई है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं राउंड WORLD NEWS। यहाँ बता दें कि dabangg 3 जब से इसका ट्रेलर रिलीज किया गया है, वहीं सोशल मीडिया पर इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा क्रेज देखा जा रहा है पब्लिक के बीच। वहीं दोस्तों, महज कुछ ही दिनों में इस फिल्म के ट्रेलर ने 50 मिलियन से ऊपर का व्यूज़ क्रॉस कर लिया है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। अगर बात कर ली जाए तो अभी भी ये सोशल मीडिया पे ट्रेंड कर रही है। वहीं दोस्तों, हाल ही में Priyanka Chopra का एक मीडिया इंटरेक्शन हुआ था। हाल ही में वो किसी प्रोडक्ट के लॉन्च इवेंट में गई हुई थी, जिसमें से उनसे कई सारे सवालात पूछे गए। उन्होंने कई सारे सवालों के जवाब दिए, जिसमें सवाल एक था सलमान भाईजान से जुड़ा, जिसमें उन्होंने ये पूछा गया कि आपने सलमान भाईजान की अचानक भारत फिल्म छोड़ दी थी, जिससे ये खबरें आ रही थी कि आपका और सलमान भाईजान के बीच का जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी तनावपूर्ण है, क्या ये बात सच है? तो उस पर उन्होंने कहा कि बिल्कुल ऐसा भी नहीं है, क्योंकि मेरे और सलमान के बीच इस तरह का कोई भी इनकरेज नहीं है, इस तरह का कोई भी मनमुटाव या कोई भी बातें जो कि आपके सामने आ रही है बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों, ये बात Priyanka Chopra ने कही। वैसे दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि भारत मूवी के प्रमोशन के दौरान कई बार सलमान भाईजान ने कई बार सलमान भाईजान ने Priyanka Chopra को लेकर टॉन्ट किया था और कई बार उस पर उन्होंने अपनी जो नाराज़गी है वो जाहिर करते हुए भी नजर आए थे, जो कि उनके इंटरव्यू के दौरान साफ पता चल रहा था। तो उसके बाद Priyanka Chopra से dabangg 3 पर रिएक्शन लिया गया, जिस पर Priyanka Chopra ने जवाब देते हुए कहा कि मैंने इस फिल्म के ट्रेलर को देख लिया है और ये जो ट्रेलर है लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करें। इसकी स्टोरी कॉन्सेप्ट भी जिस तरह से इसके ट्रेलर में दिखाई गई है वो काफ़ी अच्छी है और बेस काफ़ी इसका जो स्ट्रॉन्ग है, इसके लिए ये फिल्म जो है सो ऑटोमेटिक ब्लॉकबस्टर होगी और सलमान की फिल्म है तो ब्लॉकबस्टर होना तो तय है। तो दोस्तों, ये बात Priyanka Chopra ने कही। वैसे दोस्तों, Priyanka Chopra का ये रिएक्शन आने के बाद आ, मीडिया ने ये कहा कि क्या आप Salman के साथ आगे भी किसी फिल्म में काम करने वाली हैं, तो उस पर उन्होंने कहा कि भाई ये तो फ्यूचर की बात है, इस बारे में अभी कहना सही नहीं होगा। वैसे दोस्तों, Priyanka Chopra ने ये बात कहकर वहां से चली गई। वैसे दोस्तों, dabangg 3 आप लोग कितने एक्साइटेड हैं dabangg 3 को लेकर, क्योंकि अगर आपने इस फिल्म के ट्रेलर को देखा होगा तो आपको क्या लगता है ये फिल्म पहले दिन का ओपनिंग डे पर कलेक्शन कहां तक किसका जा सकता है? नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर शेयर करें। साथ ही Priyanka Chopra को लेकर आपका क्या रिएक्शन है वो भी कमेंट में जरूर बताएं। फिलहाल दोस्तों, इस रिपोर्ट में इतना ही। जैसे मेरे पास आई कोई भी रिपोर्ट आती है तो हम आप लोग को जरूर बताएंगे। अगर आपने विजिटर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल के साथ बने रहिए।